हलो फ्रेंड्स रुबीस कुक बुक में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे मूली और गाजड का टेस्टी टेस्टी चीला जो बच्चे बड़े सभी को बहुत पशंद आएगा आप इसे ब्रेकफस्ट हो या लंच में कभी भी बना कर खा सकते हो बच्चों को टिफि करके लिए हैं तेन चार हरीमिर्च को बारीक चौप करके लिया है अब एक मिक्सिंग बोल में कद्दुकस किया हुआ मूली गाजड अद्रक हरीमिर्च को डाल लेंगे हमने यह पर मूली और गाजड बड़ावर बड़ावन मात्रा में लिये हैं आप थोड़ा बहुत कम ज करेंगे स्वादनुसार नमक भूना हुआ जीरा पाउडर एक कटोरी पानी उसके बाद इन सभी चीजों को हाथों से इस तरह से मिक्स कर लेंगे यह अभी भी बहुत जादा ड्राइ है तो यहां पे हम आधा कटोरी लगबक पानी आड़ करेंगे उसके बाद इन सभी के लिए रख देंगे तो देखें यह अच्छे से मिक्स हो गया है और इसको हम ढखके 10 मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे 10 मिनट बाद बैटर को हम चेक करेंगे देखिए बहुत जादा गाड़ा हो गया है सूजी पानी अब्सॉर्ब कर लिया है तो हम यहां पे कट किया तो देखिए इस तरह से गाड़ा बैटर हमने रेडी कर लिया है इसे बहुत जादा पतला नहीं करेंगे अब एक नॉन स्टिक पैन को गैस के उपर चड़ा दिया है इसको ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे उसके बाद बैटर का एक चमच इस तरह से डाल देंगे और हम हातों से इस तरह से जितना पतला हो सकता है उतना पतला हम फैला लेंगे आप इसे चमच से भी दिरे दिरे फैला सकते हैं तो देखिए इसको हमने अच्छा से फैला दिया है उसके बाद दो मिनट के लिए ढग देंगे तो थोड़ा सा देखिए उपर शुक गया है तो आ जलकाशा कलर आ गया है अब इसको हम दबाते हुए नीचे तरब भी दो मिनट के लिए धक कर पका लेंगे तो देखिए दो मिनट हो गया है तो अब हम इसको पलट देंगे अब दबाते हुए उलटते पुलटते गोल्डन क्रिश्पी कर लेंगे इसे आपको मीडियम फ्लेम म पास से छे मिनट लग जाते हैं तो देखिए एक चीला हमने बना लिया है फिर से हम पैन में थोड़ा सा ओयल से ग्रीस करेंगे और फिर एक चमच हम बैटर का डाल देंगे और इसे हातों से ही इस तरह से फैला देंगे अच्छे से फैलाने के बाद हम इसे दो मिनट के न लेंगे और उलटे-पुलटे गोल्डेन क्रिश्पी कर लेंगे तो देखिए दूसरा चीला भी बनकर तैयार है अब हम तीसरा चीला को अब अपने बच्चों के लिए हम बना कर दिखाते हैं तो देखिए इसको हमने अच्छे से फैला दिया है यह चीला जब उलटते- लट्टे एक तरफ क्रिस्पी हो जाए दूसरे तरफ पलट देंगे थोड़ा सा उपर से हम इस तरह से चीज डाल देंगे मेरे बच्चों को चीज बहुत पसंद है और दो मिनट के लिए ढग देंगे तो देखिए चीज बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है तो उपर से हम थ चीली फ्लेक्स खतम हो गया था तो थोड़ा सा हमने चीली पाउडर डाला है अगर आपके पास है तो आप डाल देजिए थोड़ा सा हम यहां पे धनिया पत्ता से डेकोरेट कर देंगे तो देखिए कितना टेस्टी लग रहा है मूली गाज़र का चीला इसी तरह से बाकी चीला को भी हम बना कर रेडी कर लेंगे इस तरह से मूली गाज़र का चीला को बनाएंगे तो बड़े तो बड़े बच्चों को भी बहुत पशंद आने वाला है अगर आपको यह मूली गाज़र का चीला का रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, सेयर और सब्सक्र बड़े तो मैं चानल थैंक्स फर वाचिंग